असलाम लेकुम विवर्स आप देख रहे हो कश्मी क्राउन आप के साथ मैं हूँ आपका मेजबान इर्फान मलिक डीडिसी एलेक्शन्स का थर्ड फेज जो है वो शुरू हो चुका है कुपारा की बात करते हैं तो कुपारा में काजयाबाद कानौश्योंसी और हायमा कानौश्च्योंसी में آज वोट डाले जा रहे हैं अभी इस टाइम हम वाइन के बटपुरा इलाके में तो अभी यहाँ पर जो है यहां पर वो डाले जा रहे हैं और कंडिडेट्स भी अच्छे खासे यहां पर जो है वो एलेक्शन में हिस्सा लेने जा रहे हैं तो आपको बताते विवर्स अभी तक कुपाड़ा की अपडेट दे रहे हैं जा रहे हैं डीडी सी के के हमें बनते हैं डिश्टिक डवलाफमेंट कॉंसल के कोई चेर्मेर बनेंगे लेकन पराने हलाद को पीछे देखेंगे बेक सैट तो हमारे को लगता है ये भी दोखाई हो जाएगा क्योंकि हलाके की कंडिशन आप देखो रोड में क्या है पानी क्या है बिजली की हीसी देते हैं सिर्फ रशीद साब बैंद है पाबंद सलासल है मगर पाटी का ये मोकुफ रहा है जो जो कॉंस्टेंसी इन चार्ज है तो देख सकते हैं जो अच्छा नमाइंदा हो लोगों को इस मरहले पे हम अपने लोगों को अवाम को जोसी नहीं रख सकते हैं उनको ऐसे काईदों के सरपरस्थी से महरून नहीं रख सकते जो लोग उनके दुखदर्द को समझते थे आप जानते हैं रशीद साब हम भी अभी यहां आए ना कोई काफिला है ना पुलीस की बड़ी जैसा है काम भी लोगों जैसा है तो उनकी जो तहजीव हैं उनको हमें लंगेट में जिंदा रखना है चाहे बॉइकाट हो या नहीं हो हमारा पार्टी का तो मैंने आपने जमदारों से भी यह बोला कि जो लोगों के मसले मसाइल है और यह सरपंच है इनके जादर के लिए बनेगा उनको अवाम की बीच में रहना है अवाम की बात को सुनना है